हेलो एवरीवन, मैं हूं अर्धमन, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LICL पर। आज के इस वीडियो में हम O level से संबंधित paper web designing and publishing को देखेंगे। यहाँ पर उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो कि हमारे Previous year में आए थे। आप लोग वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और अन्य लोगों को भी पहुंचाएं, जिससे जिन लोगों का भी मार्च में पेपर है उन लोगों को इससे हेल्प मिलेगी। आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये पेपर जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये आपका जनवरी 2021 का पेपर है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्पेस टैग का प्रयोग पैराग्राफ आरंभ करने के लिए किया जाता है। इनमें से कौन से टैग का उपयोग आप पैराग्राफ को आरंभ करने के लिए किया जाता है? टीडी का, बीआर का, पी का या टीआर का? आपको पता होगा पी पैराग्राफ के लिए टैग यूज़ किया जाता है, पी टैग का यूज़ किया जाता है पैराग्राफ को प्रारंभ करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, correct HTML tag for largest heading is. सबसे बड़ी हेडिंग के लिए, लार्जेस्ट हेडिंग के लिए, बड़े साइज की हेडिंग के लिए कौन सा सही एचटीएमएल टैग है? हेड, हेड का उपयोग हेडिंग के लिए नहीं होता है। एच सिक्स इसका उपयोग होता है, लेकिन ये सबसे छोटा साइज होता है, ठीक है, स्मॉलेस्ट होता है। हेडिंग इसका भी यूज नहीं होता है। H one, H one heading style है जो सबसे बड़ा साइज आता है फॉन्ट का, तो ये H one largest heading style है, आपको ध्यान रखना है। सबसे बड़ा होता है एच वन, उससे छोटा होता है, और सॉरी उससे छोटा होता है एच टू, फिर उससे छोटा होता है एच थ्री, फिर उससे छोटा होता है एच फोर, और उससे छोटा होता है एच फाइव, और उसके बाद फिर सबसे लास्ट में आता है एच सिक्स। तो ये हेडिंग के साइज़ का क्रम होता है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is a container. इनमें से कौन सा एक कंटेनर है? आपको ध्यान रखना है वो टैग कंटेनर होते हैं जिनमें ओपनिंग और एंडिंग दोनों टैग होते हैं अमूमन, ठीक है। जैसे आपका सेलेक्ट टैग है, ये एक ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों तरीके के टैग इसके होते हैं, यानी कि पेयर टैग है। जो भी पेयर टैग होता है वो हमारा कंटेनर के तरीके से वर्क करता है। तो इसमें हम और भी टैग को भी लगा सकते हैं, जैसे सेलेक्ट हो गया, बॉडी हो गया, लेकिन इनपुट के साथ में क्लोजिंग नहीं होती है, ये पेयर टैग नहीं है और इसमें हम कुछ भी कलेक्ट नहीं कर सकते हैं, अन्य टैग को भी नहीं लगा सकते हैं। तो हमारे दो ऑप्शन है, सेलेक्ट और बॉडी। तो यहाँ पर लास्ट में ऑप्शन दिया गया है बोथ ए एंड बी, हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा D, both A and B. Next question देखते हैं। ये क्वेश्चन है हमारा, the attribute which define the relationship between current document and href URL. यानी कि यहाँ पर पूछा गया है जो करंट डॉक्यूमेंट है वो और जो यूआरएल वाला डॉक्यूमेंट है जिसका हमने रेफरेंस दिया है, यूआरएल दिया है, उसके साथ में जो रिलेशन बताने के लिए कौन से टैग का, एट्रीब्यूट का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दिया गया है रेल, एक दिया गया है यूआरएल, एक दिया गया है रेब और ऑल ऑफ these. देखिएगा जो यूआरएल होता है वो आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, जो कि आपके पेज को लोकेट करता है कि वो पेज कहाँ से आ रहा है, लेकिन रिलेशनशिप नहीं बताता है कि इस पेज के साथ क्या करंट पेज का क्या रिलेशन है। लेकिन रेल और जो रेव हैं ये दोनों रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन रेल और रेब में अलग अलग तरीके से यूज़ होते हैं। रेल और रेब एक दूसरे का अपोजिट होते हैं। जैसे रेब जो होता है वो आपका यूज होता है तब जब लिंक्ड डॉक्यूमेंट के करंट डॉक्यूमेंट के साथ में संबंध बताया जा रहा हो, जब लिंक डॉक्यूमेंट करंट डॉक्यूमेंट के साथ में संबंध को बता रहा हो, बताना हो। और रेल का यूज किया जाता है जब करंट डॉक्यूमेंट का लिंक्ड डॉक्यूमेंट के साथ संबंध बताना हो। ये ठीक वैसा ही है जैसे आप हमारे कौन हैं और हम आपके कौन हैं। तो यहाँ पर देखिएगा जो भी रिलेशन होता है दोनों के बीच के रिलेशन को दिखाया जाता है। जैसे मान लो एक कोई व्यक्ति है जो किसी का फादर है, ठीक है, और एक सामने वाला है वो उसका सन होगा, मतलब इसके लिए फादर के लिए ये क्या है, सन है, और सन के लिए ये कौन है, फादर है। तो ठीक वैसा ही यहाँ पर रेल और रेब का होता है, तो दोनों का अलग अलग यूज़ होता है। तो आपको ध्यान रखना है रेब का यूज़ होता है लिंक डॉक्यूमेंट का करंट डॉक्यूमेंट के साथ संबंध बनाने के लिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, करंट डॉक्यूमेंट का हारेव्ड यूआरएल यानी कि लिंक्ड डॉक्यूमेंट के साथ संबंध बताया जा रहा है। तो करंट डॉक्यूमेंट का लिंक्ड डॉक्यूमेंट के साथ संबंध बताने के लिए यूज़ किया जाता है रेल का। आपको ध्यान रखना है ये रिलेशनशिप बताने के लिए यूज़ होता है, रेल का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, डीटी टैग को हमारे वेब पेज की एकल पंक्ति को शामिल करने के लिए तैयार किया गया है, लेकिन डीडी टैग एक स्वीकार करेगा। डीडी टैग जो होता है वो आपका पूरा पैराग्राफ, क्योंकि ये होता है डिस्क्रिप्शन डेफिनेशन, डिस्क्रिप्शन की डेफिनेशन है, ये है डिस्क्रिप्शन टर्म, और ये जो सारे टैग होते हैं ये ग्रुप्ड होते हैं डीएल टैग के द्वारा। डीएल टैग होता है वो होता है आपका डिस्क्रिप्शन लिस्ट के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा कई बार हम लिख देते हैं कोई टर्म और उसका नीचे डेफिनेशन लिख देते हैं, तो वो कई लाइन की हो सकती है, तो वैसा कुछ वर्क करते हैं। जो टर्म वाला है वो लगाया जाता है आपका डीटी टैग, और जो ये डिस्क्रिप्शन की जो डेफिनेशन है उसके लिए लगाया जाता है डीडी। तो जो डीडी टैग होता है वो मल्टीपल लाइन को सपोर्ट करता है, यानी कि फुल पैराग्राफ को ये सपोर्ट करता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा फुल पैराग्राफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Character encoding is, character encoding क्या है? Method use to represent number in characters, numbers को करेक्टर में रिप्रेजेंट करने का मेथड नहीं है। ये नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया method use to represent character in number, ये होता है a system that consist of a code which pair each character with a pattern sequence of natural number और electrical pulse in order to transmit data. क्योंकि ये वाला ऑप्शन आपका सही है, लेकिन सबसे अच्छा जो एक्सप्लेनेशन कर रहा है वो है आपका सी ऑप्शन, यानी कि a system that consist a code, a code which pair each characters, जो प्रत्येक प्रत्येक करेक्टर के साथ में पेयर होता है जिस करेक्टर का वो कोड है। जैसे ए के लिए आपको पता होगा इसका है जो कोड होता है वो होता है 65, जब आप कीबोर्ड से अगर एल्ट के साथ 65 दबाते हैं तो कैपिटल ए बन के आ जाता है। आप देखिएगा कभी एम एस वर्ड में यूज़ करके देखिएगा, एल्ट के साथ जब भी आप 65 दबाएंगे तो आपका ए बन के आ जाएगा। तो ये क्या है, उसका कोड है, करेक्टर कोड है। ये जो करेक्टर इनकोडिंग है ये प्रत्येक अल्फ़ाबेट या प्रत्येक करेक्टर के साथ एसोसिएट होती है, पेयर्ड होती है। और pattern sequence of natural number, ये नेचुरल नंबर्स का सीक्वेंस होता है। यहाँ पर पॉइंट वाले नंबर नहीं होते, जैसे 65.5 ऐसा कुछ नहीं होता है, केवल ये नेचुरल नंबर का सीक्वेंस होता है। और electrical pulses in order to transmit data, data को ट्रांसमिट करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक पल्स के रूप में भी। तो ये जो हमारा डेफिनेशन सी वाला वो बेहतर डिफाइन कर, कर रहा है करेक्टर एनकोडिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What is the full form of H T M L? सबसे सरल क्वेश्चन है, एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या होता है? एच टी एम एल का full form hyphenation text markup language, hyphenation नहीं होता है। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, बिल्कुल हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज ये आपका एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a much better approach to establish the base U R L is. Base U R L को एस्टैब्लिश करने के लिए कौन सा बेटर अप्रोच है? बेस एलिमेंट, इसके लिए यूज़ किया जाता है बेस एलिमेंट, ये आपको ध्यान रखना है। बेस एलिमेंट का यूज़ बेस यूआरएल को डिफाइन करने के लिए ही किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बेस एलिमेंट। आप लोग वीडियो को शेयर करते रहें, लाइक करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिससे कि उनको भी आने वाले एग्जाम में मदद मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, tag, the tag use to create a new list item. एक नया लिस्ट का आइटम क्रिएट करने के लिए कौन सा टैग यूज़ होता है? तो यहाँ पर यूज़ होता है आपका एल आई टैग। एल आई मतलब इसका फुल फॉर्म ही होता है लिस्ट आइटम, ठीक है। लिस्ट में आइटम को न्यू आइटम ऐड करना है तो एल आई टैग का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्राफिक्स का कोई भाग जो दूसरे हॉट जोन में सम्मिलित नहीं किया गया है का भाग माना जाता है, किसका भाग माना जाता है? देखिए रेक्ट किसी ग्राफिकल जो हमारा पिक्चर होता है उस पर जब हम लिंक देते हैं तो उनमें एरिया डिफाइन करने होते हैं, तो हम रेक्टेंगुलर एरिया डिफाइन करते हैं तो उसके लिए रेक्ट का यूज़ होता है। पॉइंट अगर केवल हमें सिंगल पॉइंट दिखाना है तो पॉइंट का यूज़ करते हैं। पॉलीगॉन में दिखाना है किसी भी शेप में तो आप पॉलीगॉन का यूज़ करते हैं। लेकिन अगर कोई एरिया किसी हॉट भाग में सम्मिलित नहीं है और वो जो डिफ़ॉल्ट एरिया है उसे हम, जो एरिया है उसे हम क्या कहते हैं, डिफ़ॉल्ट एरिया कहते हैं। तो ये हमारा जो आंसर रहेगा इसका वो रहेगा डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट भाग कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारे ट्रू और फॉल्स बेस्ड है। यहाँ पर हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, ठीक है। आपको पता है क्योंकि O level का जो पैटर्न है उसमें 10 क्वेश्चन आपके एमसीक्यू आते हैं।
दस क्वेश्चन आपके आते हैं ट्रू एंड फॉल्स में और दस क्वेश्चन रहेंगे आपका फिल इन द ब्लैंक और दस क्वेश्चन रहेंगे आपके मैचिंग के। तो यहाँ पर अब आपका चालू हो रहा है ट्रू एंड फॉल्स। चलिए देखते हैं। C S S stands for cascading cascading style sheet. C S S का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, बिल्कुल सही है। ये आंसर इसका क्या हो जाएगा, ट्रू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है C S S can also be used with any kind of X M L document. C S S का यूज एक्स एम एल डॉक्यूमेंट के साथ में भी किया जा सकता है, बिल्कुल किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा a C S S rule set contains a selector and a declaration block. बिल्कुल, एक किसी भी रूल सेट में कम से कम एक सेलेक्टर होता है और एक डिक्लेरेशन ब्लॉक भी होता है जिसमें प्रॉपर्टी को डिफाइन किया गया होता है। तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है C S S element selector is types of selector in C S S. C S S में एलिमेंट सेलेक्टर एक सेलेक्टर्स का टाइप है। बिल्कुल, एलिमेंट सेलेक्टर जैसे आपने देखा होगा पी टैग का यूज़ किया जाता है या किसी भी टैग के नाम से जो सेलेक्टर प्रॉपर्टीज़ जो डिफाइन की जाती हैं टैग के साथ में, तो वो सेलेक्टर जो होता है वो हमारा एलिमेंट सेलेक्टर होता है। यानी कि ये भी हमारा ऑप्शन स्टेटमेंट क्या रहेगा, ट्रू रहेगा। ये हमारा स्टेटमेंट ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the universal selector is never used as a wild card character. देखिए यहाँ पर कहा गया the universal selector. Universal selector के लिए हम क्या करते हैं, स्टार बना देते हैं, उसके बाद प्रॉपर्टी डिफाइन कर देते हैं। जो हम स्टार बना के प्रॉपर्टी डिफाइन करते हैं वो सभी के सभी एलिमेंट्स के लिए यूज में आती हैं। तो यहाँ पर दिया गया है नेवर, अगर ये टर्म नहीं होता तो हमारा ये स्टेटमेंट ट्रू होता, लेकिन यहाँ पर नेवर दिया गया है तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the grouping selector is use to select all element with the different style definition. The grouping selector is used to select all the elements with the different style. देखो ग्रुपिंग सेलेक्टर्स का जो यूज़ होता है वो एक ही तरीके की स्टाइल्स को सभी जो भी टैग्स हैं, एलिमेंट्स हैं, उनके लिए डिफाइन करने के लिए किया जाता है। ये कुछ इस तरीके से डिफाइन होते हैं, जैसे P comma div comma other कोई भी जो भी टैग है, जस्ट लाइक हमने दे दिया यहाँ पर स्पैन, तो ये टैग के नाम हो गए। उसके बाद हमने यहाँ पर प्रॉपर्टीज डिफाइन कर दी। तो जो प्रॉपर्टी यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे वो इन सभी टैग के लिए वर्किंग में रहेंगी, सेम प्रॉपर्टी रहेंगी। तो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्टेटमेंट में कहा गया है डिफरेंट स्टाइल, तो ये हमारा स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, ये हमारा स्टेटमेंट हो गया गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन है ID selector selects the ID attribute of an HTML element to select a specific element. ID selector selects the ID attribute. ID selector क्या करते हैं, ID attribute को सिलेक्ट करते हैं of an HTML element, एक HTML element के, to select a specific element, किसी स्पेसिफिक एलिमेंट को सिलेक्ट करने के लिए ID selector के द्वारा ID attribute को सिलेक्ट किया जाता है। बिल्कुल ID attribute क्या कर, को सिलेक्ट करके ही ID selector वर्क करते हैं। जिस जैसे अगर हम आईडी एट्रीब्यूट डिफाइन करते हैं, मान लो हमने प्रॉपर्टी डिफाइन की है, कोई भी आईडी है, जस्ट लाइक हमने दे दिया यहाँ पर आईडी नेम, तो जो भी प्रॉपर्टी डिफाइन की है ये जब जिस टैग के साथ ये आईडी लगी होगी, जो भी टैग है हमारा, उसके साथ में अगर हमने आईडी दे रखी है, आईडी नेम, जो भी हमारा यहाँ पर हमने आईडी डिफाइन कर रखी है, ये आईडी जहाँ पर भी लगा देंगे उसी टैग के साथ में ये प्रॉपर्टीज़ वर्क करेंगी। तो आईडी सिलेक्टर क्या कर रहा है कि जिस टैग में आईडी एट्रीब्यूट लगा हुआ है वहाँ से उठा रहा है, उसको सिलेक्ट कर रहा है, उस टैग को सिलेक्ट कर रहा है। तो आईडी सिलेक्टर आईडी एट्रीब्यूट के माध्यम से एलिमेंट को सिलेक्ट करता है। ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा inline CSS is used to apply CSS on multiple lines और element. Inline CSS is used to apply, inline CSS is used, inline CSS का उपयोग किया जाता है to apply CSS, apply CSS, CSS को अप्लाई करने के लिए multiple lines on element, element की मल्टीपल लाइंस पर अप्लाई करने के लिए किया जाता है। एलिम और एलिमेंट, सॉरी मल्टीपल लाइंस और एलिमेंट्स, ये मल्टीपल लाइन के लिए नहीं होता है और कई सारे एलिमेंट के लिए नहीं होता है। ये जिस एलिमेंट में आपने डिफाइन कर रखा है, क्योंकि आपको पता होगा जो इनलाइन सीएसएस लगता है वो उसी टैग के साथ में लगता है जिसकी प्रॉपर्टीज़ को हमें चेंज करना होता है। तो ये जो हमारा है मल्टीपल पर वर्क नहीं करता है, यानी कि ये हमारा जो स्टेटमेंट रहेगा वो हो जाएगा फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The internal style sheet is used to add multiple style for more than one document. देखिए जो इंटरनल स्टाइल शीट होती है वो आपकी उसी पेज पर डिफाइन की जाती है जिस पर आपको चेंजमेंट लाना है। तो इंटरनल में क्या रहेगा, हम मोर देन वन को चेंज नहीं कर सकते, more than one document change नहीं किया जा सकते, मोर देन वन एलिमेंट में चेंजमेंट लाया जा सकता है, लेकिन मोर देन वन डॉक्यूमेंट में नहीं लाया जा सकता है। ये हमारा स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा the external style sheet facilitates one to change the look of the entire website by changing just one file. यहाँ पर इस स्टेट में ये कहा गया, स्टेटमेंट में कहा गया है जो एक्सटर्नल स्टाइल शीट होती है वो हमें ये सुविधा प्रदान करती है कि अगर हम उस फाइल में चेंजमेंट करते हैं तो उससे पूरी वेबसाइट पर चेंजमेंट आ जाता है। जी हाँ, एक्सटर्नल जो स्टाइल शीट का पेज होता है वो हम इसीलिए डिफाइन करते हैं जिससे कि मल्टीपल पेजेस पर उसे लगाया जा सके, सेम स्टाइल को अप्लाई कर सके मल्टीपल पेजेस पर। जब हम इसमें चेंज करेंगे तो वो सारे चेंज हमारे सभी फाइल्स पर रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, यानी कि वेबसाइट के जितने भी पेज होंगे उन सब पर रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो ये हमारा जो स्टेटमेंट रहेगा वो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हमारा मैचिंग से संबंधित है। इसमें 10 मैचिंग के लिए दिए गए हैं ऑप्शन और उनके लिए आपको 13 विकल्प दिए गए हैं, 13 में से आपको चूज करना है। तो चलिए सबसे पहले हम एक काम करते हैं, इनको कुछ नंबरिंग दे देते हैं जिससे हम बता पाएँ कि कौन सा किस नंबर पर है। तो चलिए मैं यहाँ पर नंबरिंग की व्यवस्था किए दे रहा हूँ। इसको मैं ए वन टू थ्री में नंबर दे रहा हूँ, वन ये हो जाएगा हमारा टू, ये हो गया हमारा थ्री, ये हो गया फोर, ये रहेगा हमारा फाइव, ये हो गया सिक्स और इधर आ गया सेवन। कॉलम ए के जो भी एलिमेंट है उनमें वन टू थ्री का यूज़ कर लिया हमने, नाइन एंड टेन, टेन हो गए। और उसके बाद इधर हम यूज़ कर लेंगे ए बी सी का। तो चलिए यहाँ पर मैं ए बी सी डी का यूज़ कर ले रहा हूँ। यहाँ पर हमने लिखा बी कॉलम वाले में ए, दूसरा ऑप्शन हो गया बी, तीसरा हो गया सी, डी, ई, एफ और यहाँ पर आ जाएगा आपका जी, एच, आई, जे, के, एल और एम। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन एक्स्ट्रा दिए गए हैं, यानी कि आप फर्स्ट वाले से लेके लास्ट वाले तक आपको उतनी ही मेहनत करनी है ऑप्शन को सही आंसर की तलाश के लिए। पहला दिया गया है H one dot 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 H six, ये क्या है, ये हेडिंग्स होती हैं, ठीक है। आपको पता है सी जो एच टी एम एल में ये क्या है, हेडिंग्स होती हैं। तो इसके लिए हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, बी, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन मैच करेगा वो कौन सा मैच करेगा, बी, ठीक है। ये हो गया हमारा बी। और सेकंड में दिया गया है external JavaScript file. External JavaScript file का एक्सटेंशन होता है जे एस एक्सटेंशन, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए। दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा, ए, जे एस एक्सटेंशन। तीसरे में पूछा गया है एच टी टी पी, ये किसके साथ मैच कर रहा है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी, ठीक है। नेक्स्ट है JavaScript single line comment. JavaScript का जो सिंगल लाइन कमेंट होता है उसके लिए यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सेट होगा, यहाँ पर सभी में से आप देख लेंगे। तो यहाँ पर मैं पहले पढ़ता हूँ, ए बी तो हमारे सेट हो चुके हैं, सी वाले को देख लेते हैं, डबल फॉरवर्ड स्लैशेस। देखिए जो जावा स्क्रिप्ट में कमेंट करते हैं उसके लिए हम डबल फॉरवर्ड स्लैशेस का यूज़ कर लेते हैं सिंगल लाइन के लिए, तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी इसका सही। पाँचवें में दिया गया है सी एस एस, पाँचवें का हमें कहीं नहीं जाना है, सामने ही इसका ऑप्शन दिया गया है कैस्केडिंग स्टाइल शीट, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ई, ठीक है। नेक्स्ट है जावा स्क्रिप्ट वेरिएबल। जावा स्क्रिप्ट में वेरिएबल के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ तक तो हमारा हो चुका है। अभी यहाँ पर डायनेमिक टाइप लैंग्वेज, तो इसका इससे कोई संबंध नहीं है। एक्सएमएल यहाँ पे दिया है local variable and global variable. जो जावा स्क्रिप्ट में वेरिएबल होते हैं वो लोकल और ग्लोबल दोनों तरीके के होते हैं, तो इसके साथ में हमारा मैच कर जाएगा जी, ठीक है। सिक्स के साथ में हमारा मैच कर गया जी। अब देखते हैं seven, XML extensible markup language इसका फुल फॉर्म होता है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन दिया गया है वो हो जाएगा जे, जे में दिया गया है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, तो इसके साथ में हमारा मैच कर जाएगा जे। एट में पूछा गया है जावा स्क्रिप्ट, जावा स्क्रिप्ट के बारे में पूछा गया है, जावा स्क्रिप्ट क्या है, तो यहाँ पर हम बता देंगे जावा स्क्रिप्ट जो होती है वो डायनेमिक लैंग्वेज है, ये डायनेमिक टाइप लैंग्वेज है, ठीक है। तो इसको हमने मैच करा दिया एफ के साथ में। और उसके बाद पूछा गया जावा स्क्रिप्ट स्विच स्टेटमेंट के बारे में, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप पढ़ेंगे to execute one code from multiple expression. तो ये जो स्विच स्टेटमेंट होता है वो क्या करता है, वन को, एक कोड को कई सारे स्टेट मल्टीपल एक्सप्रेशंस के साथ एग्जीक्यूट करा सकता है। तो हमारा यहाँ पर हो जाएगा इसका ऑप्शन एच।
To execute one code from multiple expression, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट इसमें दिया गया JavaScript global variable. JavaScript के ग्लोबल वेरिएबल के लिए क्या है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शंस को मैच कराएंगे हम लोग, चेक करेंगे कौन सा मैच करेगा। देखो global variable and global local variable and global variable तो हमारा ऑप्शन सेलेक्ट हो चुका है। टू एग्जीक्यूट ये वाला भी हो गया है। डिक्लेयर्ड आउटसाइड द फंक्शन, जो हमारा जावास्क्रिप्ट के ग्लोबल वेरिएबल होते हैं वो फंक्शन के बाहर डिफाइन किए जाते हैं, तो इसके साथ में मैच कर जाएगा आई। अगला सेक्शन हमारा संबंधित है फिल इन द ब्लैंक्स से संबंधित क्वेश्चनों से। इस सेक्शन में हम लोग देखेंगे 10 फिल इन द ब्लैंक्स, जिसमें आपको यहाँ पर 15 ऑप्शन दिए गए हैं भरने के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 15 दिए गए हैं और क्वेश्चन है केवल 10, यानी कि आपके पास लास्ट टाइम तक 4 विकल्प बचे रहेंगे जिनमें से कोई एक आपको भरना है। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर टैग क्रिएट्स ए नंबर ऑर्डर लिस्ट। कौन सा टैग ऐसा है जो एक नंबर या ऑर्डर्ड लिस्ट को क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है? तो यहाँ पर आप देखिएगा ओ एल टैग दिया गया है। अब वैसे भी आपको पता होगा कौन से टैग का यूज़ किया जाता है, ओ एल टैग का यूज़ होता है। तो यहाँ पर हमने ओ एल टैग लिख देंगे। यहाँ पर आपको क्या लिखना है, ओ एल टैग, ठीक है। यानी कि आपको यहाँ पर चूज़ करना है ओ एल टैग, आपको डालना है यहाँ पर ओ एल टैग, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट को हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है main container for T R, T D and T H is. T R, T D तथा टी एच के लिए मुख्य कंटेनर कौन सा है, मुख्य कंटेनर कौन सा टैग यूज होता है? आपको पता होगा ये सारे के सारे टैग टेबल टैग के अंदर लगाए जाते हैं। किस टैग के अंदर लगाए जाते हैं? टेबल टैग के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आ जाएगा आंसर टेबल। देखिएगा यहाँ पर ऑप्शन में भी दिया गया है टेबल, ये रहा हमारा टेबल, ठीक है। ओ एल हम फिल कर चुके हैं और टेबल को फिल कर चुके हैं। नेक्स्ट है the the text inside the text area, text area tag work like. जो टेक्स्ट एरिया के अंदर जो टैग टेक्स्ट होता है, लिखा जाता है, वो किसके तरीके से वर्क करता है? वो वर्क करता है आपका प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट। वो पहले से उसमें लिख के आता है। अगर आप कोई भी टेक्स्ट लिख देते हैं टेक्स्ट एरिया के बीच में, जैसे आपने टेक्स्ट एरिया टैग लगाया और इसके बाद बीच में कोई भी चीज़ आप लिखते हैं वो आपको आउटपुट पर भी लिखी हुई दिखाई देती है, ठीक है। तो टेक्स्ट एरिया के अंदर जो टैग टेक्स्ट होता है वो formatted text, pre formatted text के रूप में दिखाई देता है। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा प्री फॉर्मेटेड टेक्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है base tag is design to appear only between. Base tag का को डिज़ाइन किया गया है अपीयर ओनली बिटवीन, किसके बीच में दिखाई देने के लिए। जो हमारा बेस टैग होता है वो आपके हेड टैग के बीच में दिखाई देता है, हेड टैग के बीच में आता है, हेड सेक्शन में रखा जाता है इसे। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका हेड, ठीक है, ऑप्शन में दिया गया है यहाँ पर, ये हो जाएगा आपका हेड, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, in H T M L we have space heading tag for writing heading. इसमें पूछा गया है एच टी एम एल में हमारे पास कितने हेडिंग टैग होते हैं हेडिंग राइट करने के लिए, तो आपको पता है एच वन से लेके एच सिक्स तक सिक्स हेडिंग टैग होते हैं, ठीक है। Any part of the graphics that is not include in another hot zone is considered to be part of, तो ये भी अभी आपको पिछले टाइम में आपको बताया था पिछले क्वेश्चन में, ये होता है आपका डिफ़ॉल्ट, ठीक है। ये आपका O level में ऐसा ही होता है, आप देखते हैं जो क्वेश्चन आपके मैचिंग में दिए गए हैं उनसे संबंधित हो सकता है आपको, जहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं उनमें भी मिल जाए, तो ये आपका डिफ़ॉल्ट एरिया होता है, डिफ़ॉल्ट एरिया बोला जाता है, ठीक है। This tag which allow you to rest other H T M L tag within the description is the tag which allow you to rest other H T M L tags. वो टैग कौन सा है जो अन्य एच टी एम एल टैग्स को with in the description, description में आपको अलाउ करता है, रखने के लिए अलाउ करता है। तो देखते हैं यहाँ पर ऑप्शंस हमारे दिए गए हैं, H T M L extension six, caption, caption tag दिया गया है यहाँ पर, एक दिया गया है इनपुट, एक दिया गया है टेबल, एक दिया गया है बॉडी। तो जो हमारा बॉडी टैग होता है उसके अंदर हम बाकी के जो टैग्स होते हैं उनको रखते हैं, ठीक है। तो body tag which allow you to the rest other H T M L tags within the description is, ठीक है, उसका नाम क्या है, बॉडी है। The word document node, node list, element node, E T C are. The word document, M S Word के डॉक्यूमेंट में जो नोड है और नोड लिस्ट है, एलिमेंट नोड है, ये क्या हैं। चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं। यहाँ पर ऑप्शंस हमारे पास अभी जो अवेलेबल हैं उसमें फाइव है, कैप्शन है, आउट डज टाइप है और इन है, इनपुट है, हेडर है। तो यहाँ पर पूछा क्या गया है, the word document node, node list, element node, E T C R, ये क्या है, हेडर है, ठीक है। ये एम एस वर्ड का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, D Ts, D T Ds are ways to create, create template for. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा out does type, out does type template create करने के लिए यूज़ होते हैं, ये एक्स एम एल में यूज़ किए जाते हैं डी टी डीज, ठीक है। तो ये आउट डज टाइप के लिए होते हैं, आउट डज टाइप।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the M I M E text file is saved with. जो M I M E text file होती है वो आपकी सेव होती है H T M L extension name के साथ। जो हमारी एम I M E file होती है वो हमारे dot H T M L extension के साथ सेव होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन आप देख सकते हैं दिया गया है एच टी एम एल एक्सटेंशन, ठीक है। जो एम I M E file होती है वो एच टी एम एल एक्सटेंशन के साथ सेव होती है। तो इस तरीके से हमारे ये सारे के सारे विकल्प हो गए। तो इस तरीके से हमने टोटल 40 क्वेश्चन यहाँ पर देखे हैं जो आपके ऑप्शनल थे। ये सारे के सारे जनवरी 2021 पेपर के हैं। ऐसे ही अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारे वीडियोज़ को। धन्यवाद।